हलो, मिस्ट्रा क्लासेस की तरब से सभी को नमस्कार चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्क्राइब करने, वीडियो को लाइक करने, वीडियो को अपने अपने ग्रूप पर सियर कलने ये रहा फर्स राउंड कट्गरी वाइस कटाफ नीट 2023 आल इंडिया काउंसलिंग का जनरल में 618 पर मतब 618 पर कालिच मिल गया है OVC को 616 पर कालिच मिला EWS 613 पर कालिच मिल चुका है SC 509 पर कालिच मिला है और ST 479 पर मिल चुका है Government Medical College और यही कटाफ मैंने बताया था तब आप लोग नाना प्रकार के उट पटांग केमेंट्स किये थे आज आप देख लीजे वही कटाफ जो मैंने बताया था वही गया है यह लोईस कटाफ है आल इंडिया फर्स राउंड का अब सोचे इस्ट्रे वैकेंसी राउंड में कम से कम हर केटगरी में 20 मार्क कम हो जाएंगे तो आप सोच लीजे जतना कटाफ पिछले साल गया था 2022 में वही कटाफ लोईस इस साल भी रहेगा और ये चीज़ जब मैंने बोला था तो नाना प्रकार के आप लोग हमको उपदेश देने लगे थे खर वो आपका काम है आपका अपना काम है मेरा अपना काम है हमारा काम है सही गाइडेंस आपको देना कामेंट करने के लिए आप स्वतंत्र हैं चाहे जैसे भी कामेंट करें कामेंट का प्रभाव मेरे उपर नहीं पढ़ता है क्योंकि मैं सही डारेक्शन ही दिखाऊंगा अगर आपके नंबर कम है आइडिया आपको लग गया है अगर आपके 590 से कमबर नंबर कम है तो आप अपनी पढ़ाई शुरू कर दे काउंसलिंग में भाग ले लेकिन पढ़ाई आप शुरू कर दे इसमें आपकी मदद मिस्सा क्लासिस भी कर सकता है क्योंकि मिस्सा क्लासिस लेकर क्या रहे हैं बायो की ड्रॉपर NCRT बैच ये बैच 10 अगस से 3.30 पीम टू 5 पीम तक चलेगी इस बैच को जोईन करने के लिए एक नंबर नोट करिए 98261-35699 या दूसरा नंबर नोट करिए 989-360-3572 पर संपर्क करें इसमें 11 तर 12 की भायो की NCRT लाइन बाइन कराएंगे किस लाइन से कितने कोश्चन बन सकते हैं या कितने कोश्चन अभी तक पूछे गए हैं ये सब कुछ बताऊंगा मैं बात टीचिंग की करें तो इंडिया की टॉप क्लास की टीचिंग मिलेगी बात फीस की करें तो इंडिया की लुएस फीस पर पढ़ाएंगे लुएस फीस पर इसलिए हम पढ़ाएंगे जिससे इंडिया का हर इस्टुडेंट इस बैच को जोईन करके एक अच्छे गवर्मेंट मेडिकल कालिस तक पहुश सके मेरा मिशन यही है कि बायो क्यंदा 360 में पूरे-पूरे 360 आपको नमबर हम दिला पाएं यदि आप भी ऐसा सोचते हैं तो आईए मेरे साथ मिलकर मेहनत करें जीत का एक कदम आगे बढ़ाएं अभी नहीं तो कभी नहीं चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक करें वीडियो को अपने अपने ग्रूप पर सेर कर ले